जिला कांग्रेस कमेटी हमीरपुर के महासचिव जगजीत ठाकुर ने कहा कि मौजूदा केंद्र व प्रदेश की भाजपा सरकार ने महँगाई के पिछले सत्तर वर्षों के पूरे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। हर रोज पेट्रोल, डीजल व रसोई गैस के दाम बढ़ाए जा रहे हैं। पेट्रोल, डीजल के बीच में जब शतक वीर बनने की होड़ लगी हुई है, अब कौन पहले शतक लगाएगा और दूसरी तरफ़ रसोई गैस के सिलेंडर में हजारी लाल बनने की होड़ में है कि कब हज़ार का आंकड़ा पार करे। जगजीत ठाकुर ने कहा कि बहुत जल्द देश की जनता को सौ रुपए डीजल पेट्रोल, एक हज़ार रुपए का गैस सिलेंडर तोहफे के रूप में मौजूदा केंद्र सरकार देने जा रही है। अच्छे दिन का वायदा करने वाली सरकार आज महँगाई के पूरे रिकॉर्ड तोड़ चुकी है। डीजल पेट्रोल के दाम हर रोज बढ़ रहे हैं। रसोई गैस के दामों में तो सीधा पचहत्तर रुपए तक बढ़ोतरी हो गई है। आज आम आदमी को दो वक्त की रोजी रोटी कमाना मुश्किल हो गया है। पहले उज्ज्वला योजना के तहत गैस की कनेक्शन मुफ़्त में दिए, अब गैस सिलेंडर के दाम बढ़ाकर देश की जनता से वसूली की जा रही है। जगजीत ठाकुर ने कहा कि मौजूदा केंद्र व प्रदेश सरकार आम जनता की सरकार न रहकर बल्कि साहूकारी सरकार बनकर रह गई है, जो देश की जनता को पहले किसी भी योजना का लालच देती है, फिर उसको ब्याज सहित जनता से वसूल करती है। सरकार महँगाई को रोकने में पूर्णतः विफल हो चुकी है। पीएलटीवी के लिए हमीरपुर से ब्यूरो रिपोर्ट।